તો બાંગ્લાદેશમાં હાલના ઘટનાક્રમ ઉપર ભારતે ઘણી માપસરની પ્રતિક્રિયા આપી છે. આ વિશે વધુ માહિતી માટે બીબીસીના સંવાદદાતા સંદીપ સોનીએ બાંગ્લાદેશમાં ભારતના ભૂતપૂર્વ હાઈ કમિશનર દેબ મુખર્જી સાથે વાત કરી. તેમણે પૂછ્યું કે ભારતના આ પ્રકારના નરમ વલણ પાછળનું કારણ શું હોઈ શકે?
मैं समझता हूं कि ये जो रिएक्शन अभी तक है ये बहुत सही है, क्योंकि एक चीज हमें समझना हमारे लिए ज़रूरी है कि हाँ, ये ठीक है कि कई कारण से बांग्लादेश में जो हिंदू हैं उनके प्रति हम कोई हमारा जो प्यार है या हमारा जो श्रद्धा है, दैट इज अंडरस्टैंडेबल, लेकिन हमें हमेशा याद रखना चाहिए कि वो एक दूसरे देश के नागरिक हैं और अगर हम एक विदेशी होकर, एक विदेशी सरकार होकर उनके परिस्थिति पर ज्यादा टिप्पणी करें तो इसमें उनका फायदा से हर्ज का चांसेस ज्यादा है, क्योंकि उनका देखभाल का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो वहाँ की सरकार की है, वो हमारी नहीं है। ये कई लोगों ने विश्लेषण किया है अखबारों में, किताबों में, मैंने भी किया है, मैंने भी लिखा है कि हमारे यहाँ जो कम्युनलिज्म जिससे बढ़ रहा है, इसका नतीजा हमारे पड़ोसी देश में भी हो सकता है और हमारे राइट विंग का जो राइ-, राइज हो रहा है, इससे पड़ोसी देश का राइट विंग का भी इससे भरोसा मिलेगा। तो ये जो उन्होंने कहा है ये कोई नई बात नहीं है, ये पिछले महीनों से इसका चर्चा हो रहा है भारत में, बांग्लादेश में और विदेश में। बांग्लादेश में हिंदुओं पे पिछले दिनों में जो कुछ भी हुआ है उसमें अगर हमारी सरकार कठिन चर्चा करती है तो इसमें कुछ लोग शायद खुश हो सकते हैं, लेकिन इसमें बांग्लादेश में हिंदुओं का कोई फायदा मुझे नहीं दिखाई देता।